एंडीज पहाड़ियों से बहकर आने वाला साफ पानी कोलंबियाई राजधानी बोगोटा में पहुंचकर मैला हो रहा था। जो पानी ऊपर निर्मल था, नीचे पहुंचकर किसी नाले जैसा काला हो जाता था। कंजर्वेशन इंटरनेशनल नाम का एक संरक्षण संगठन पानी को साफ करने और सफाई बरकरार रखने की एक योजना के साथ पहुंचा। वो योजना कैसा रंग लाई, चलिए देखते हैं।
बोगोटा के पूर्वी छोर पर एक छोटी सी बस्ती है, बॉस्क कैल्ड्रोन तेखाडा। ये बस्ती काफी बदनाम रह चुकी है, लेकिन अब वहां से एक अच्छी खबर आई है। एक नाला जहां से साफ पानी बहता है। अब यहां इधर उधर फेंका हुआ कचरा नहीं दिखता। माहौल ऐसा है जहां प्रकृति फल फूल सके। सोफिया लोपेज यहां पली बढ़ी ही हैं। ये इसे बड़ा बदलाव मानती हैं।
Es un espacio donde usted encontraba llantas, donde encontraba desperdicios de comida, donde encontraba todo lo que no le servía a las casas, eh, eh, basura, plásticos, eh, desafortunadamente hasta muertos, fetos de bebés había acá.
ये कचरे की जगह थी। यहाँ गाड़ियों के टायर, खाने का कूड़ा फेंका दिखता था। चीजें जिसकी किसी को जरूरत नहीं थी, कूड़ा, प्लास्टिक और यहाँ तक कि शव भी। ये सिर्फ एक बदसूरत जगह ही नहीं थी, यहाँ बहुत ज्यादा हिंसा भी थी।
Se convierte no solamente en un espacio feo, sino que también violento. <laughs> Hola.
और इस स्थिति को कंजर्वेशन इंटरनेशनल नाम का एक पर्यावरण प्रोजेक्ट बदलना चाहता था।
¿Qué más, Octavio? Bien, ¿cómo le fue?
समाजशास्त्री ओक्टावियो रोड्रिगेज भी इसी संगठन के सदस्य हैं।
Bien, pues acá madrugando, a ver si nos tomamos un café.
उन्होंने, सोफिया लोपेज ने और बहुत से दूसरे लोगों ने बहुत मेहनत की है, जिसके चलते आज यहाँ ऐसा नजारा दिख रहा है। यहाँ से तिरपन घन मीटर कचरा हटाया गया है और साढ़े आठ हजार नए पेड़ लगाए गए हैं। लेकिन स्थानीय लोगों की हिस्सेदारी के बगैर ये कोशिश नाकाम साबित होती। इन लोगों के बिना, जिनमें से बहुत सारे पूर्व अपराधी हैं। एडविन टापास्को पारा छह साल तक जेल में था, ड्रग्स अपराध के चलते। अब वह पड़ोस के लोगों के साथ मिलकर नाले को साफ रखने की कोशिश में लगा है। ये लोग नाले की सफाई करते हैं, घास काटते हैं और पेड़ों को ठीक-ठाक रखते हैं। जिस दिन काम नहीं होता, वे पेड़ पौधों और पर्यावरण के बारे में जानकारी हासिल करते हैं और कमाते भी हैं। सबकी पारिवारिक जिम्मेदारियां हैं। एडविन के तो सात बच्चे हैं।
Como hay otros que sí toman la decisión en empinado duro y a, a cogerla facilito, ¿sí me entiende?
कुछ लोग बसों और ट्रेन में भीख मांगने का फैसला करते हैं तो दूसरे आसान रास्ता अख्तियार करते हैं, हाथ में हथियार लेने का और लोगों को लूटना शुरू कर देते हैं।
Pero entonces esto ha sido, como le digo yo, como un programa que ha servido mucho para eso, porque como le digo, pues en parte hablando lo que es, hermano, eh, la mayoría de los que como decimos acá, pues éramos los que jodíamos por allá, ¿sí me entiende?
ये प्रोग्राम हमारी मदद कर रहा है और इस तरह के आपराधिक पेशे अपनाने से हमें रोक रहा है। हम में से ज़्यादातर पहले ही समस्याएं खड़ी कर चुके हैं।
इस बीच फिर से पर्यटक और दूसरे लोग यहाँ साफ़ सुथरा नाला देखने आने लगे हैं। परिवहन के शोर के बदले पानी के कलकल बहने की शांत आवाज़ और फफूंद के बदले फूलों की खुशबू। पंछी भी इसका लुत्फ उठा रहे हैं। इस प्रोजेक्ट की शुरुआत 2011 में हुई। संभावित अपराधियों के साथ काम करना इस प्रोजेक्ट का अहम हिस्सा है।
Desde hace mes y medio que ya trabajando, no se ha reportado eh, ningún hecho delictivo y ellos han estado, digamos, vigilantes también de que no se...
करीब डेढ़ महीने से यहाँ किसी अपराध की शिकायत दर्ज नहीं हुई है। लोग इस बीच खुद को कंट्रोल कर रहे हैं। वे अपने मोहल्ले से प्यार करते हैं और उस पर और नाले पर फिर से नियंत्रण भी चाहते हैं।
Lo hacen porque quieren su barrio y ahora quieren su quebrada.
ये उनके लिए बहुत अहम है।
Eso es muy importante.
लोगों का एक ही सपना है, अपनी ज़िंदगी और अपने पर्यावरण को फिर से वापस पाना। यही लक्ष्य डानिलो ओचोआ का भी है। उसने बहुत पहले तय कर लिया था कि ज़िंदगी में गैंग और ड्रग्स से आगे भी बहुत कुछ है। तब से वह स्ट्रीट आर्ट कर रहा है और बहुत से लोगों का आदर्श बन गया है। उसका एक पसंदीदा विषय है पानी।
Obviamente lo que nos une a nosotros es el agua.
साफ़ है कि हमें एक साथ क्या जोड़ता है।
Me gusta fotografiar mucho las ranas, eh, los sapos.
ये पानी है। मुझे मेंढकों की तस्वीर लेना भी पसंद है।
Eh, allá también hicimos uno, eh, por lo general hemos hecho varios, los tengo tatuados, que salen también en otros videos <laughs> de los, de los anfibios, ¿sí?
मैं अक्सर उनकी पेंटिंग भी बनाता हूँ और मेरे बदन पर उनका टैटू भी है।
हाल ही में ओचोआ ने मोहल्ले के बीचों बीच अपनी खुद की गैलरी खोली है। वह दूसरे लोगों के साथ भी अपने अनुभव साझा करना चाहता है।
Sí, sí.
उसका मकसद है रचनात्मकता के बारे में बताना और प्रतिभा पहचानने में मदद करना। इससे बहुत से नौजवानों को प्रेरणा मिली है। इस बीच सोफिया और ओक्टावियो चोटी की तरफ़ बढ़ रहे हैं, वहाँ जहाँ कोई मकान नहीं है। यह पर्यावरण संरक्षित क्षेत्र है, शहर के लिए अत्यंत ज़रूरी इलाका, लेकिन शहर के विस्तार और लोगों से उससे खतरा पहुँच रहा है।
Sí.
Huele delicioso.
यदि अब प्रकृति के लिए आदर बढ़ता है तो दोनों को उम्मीद है कि संरक्षित इलाके का भी भला होगा।
Eh, esto permite, pongamos, para conservar las carnes.
इसके शुरुआती संकेत दिख रहे हैं।
¿Sí?
कुछ पौधे फिर से अपनी जगह बनाने लगे हैं। दो साल में कंजर्वेशन इंटरनेशनल का काम खत्म हो जाएगा और वह इस प्रोजेक्ट से बाहर निकल जाएगा।
La idea es que ellos sean autosostenibles y aprenden a hacer autogestión.
ये प्रोजेक्ट इस तरह बनाया गया है कि वो आत्मनिर्भर है। लोग इसे खुद आगे चलाएँगे, यही योजना है।
Eso es parte del ejercicio, porque si no se vuelve es un paternalismo, una, una, una espera de una ayuda y entonces no funciona.
नहीं तो बस एक ऐसा प्रोजेक्ट होता जो ऊपर से नीचे की ओर चलता और फिर बंद हो जाता।
एडविन टापास्कोपारा फ़िलहाल एक सुकून भरी, सुरक्षित ज़िंदगी जी रहे हैं। प्रोजेक्ट की अहमियत उन्हें समझ आ रही है।